प्रश्न चिन्ह है। अपनी पेंशन की बढ़ाने की बात आती है तो जय मर्त, जय जय मर्तबा ये जीतते हैं, तय मर्तबा इनका पेंशन बन जाता है। लेकिन सैन्य जो सोल्जर्स हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के, उनके पेंशन को बंद कर दिया जाता है। और जानते हैं दोस्तों क्या हवाला देती है सरकार कि हमारे बजट में बहुत सारा जो है पैसा चला जाता है, जो हम सैन्य, जो हमारा डिफेंस बजट है वो इतने करोड़ का है और केवल हमारा पेंशन और मंथ, मंथली सैलरी देने में निकल जाती है। तो भाई साहब आप भी तो लेते हो, अपने भी तो कुछ रिकंसिडर करो उस पर कि क्या आपका कुछ कम नहीं होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों दोस्तों हम आज बात करने जा रहे हैं Agneepath Scheme के अंतर्गत जो अग्निवीर तीनों सेनाओं के अंडर में जो रिक्रूट करने जा रही है सरकार, उसको लेकर के एक ब्रीफिंग ब्रीफिंग हुई थी जो सैन्य अधिकारियों ने किया था। उसमें यह स्पष्ट कर दिया गया कि हम जो है कोई भी रिक्रूटमेंट अब करेंगे वो Agneepath Scheme के अंतर्गत अग्निवीर ही बनाएंगे। लेकिन सबसे पहले दोस्तों बात हम करते हैं इन नेताओं की कि किस तरीके से जब अपने पेंशन की बढ़ाने की बात आती है तो कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन सैन्य जितने भी सोल्जर्स हैं उनके पैसे को कट आउट कर दिया जाता है। ये बड़े प्रश्न चिन्ह है दोस्तों। जब अपने पैसे के हिसाब किताब की बात आती है, honourable supreme court of India ने कई मर्तबा कहा कि भाई जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो आरटीआई में आए और लोगों को बताएं कि आपके पास ये चंदा कहां से आता है, तब ये सारी पॉलिटिकल पार्टी और सारे नेता एक हो जाते हैं। ये बड़ा प्रश्न चिन्ह है दोस्तों। दोस्तों जब हम कोर्ट कहती है इन लोगों से, honourable supreme court of India ने कई मर्तबा कहा कि आप जो है अपने लिए अलग कोर्ट की स्थापना करें, MP MPMLA के कोर्ट की अलग स्थापना होनी चाहिए ताकि कोई लॉ मेकर जो क्रिमिनल्स ना आ सके। लेकिन दुर्भाग्य है इस देश का दोस्तों, कोई भी नेता और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इसमें समर्थन नहीं करती है और सुप्रीम कोर्ट कई मर्तबा चिल्ला चिल्ला के कहती है कि अपने लिए अलग से कोर्ट की स्थापना कर लो, लेकिन ये नेता नहीं करते हैं। लेकिन जब बात हमारे सैन्य अधिकारियों, सैन्य सोल्जर्स पे आती है, जितने भी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के जितने भी सोल्जर्स की बात आती है तो उसके पेंशन को कट आउट कर दिया जाता है, उसके सुविधाओं को कट आउट कर दिया जाता है, उसके टीए और डीए को कम कर दिया जाता है। लेकिन अपने टीए और डीए को बढ़ाने की बात आती है तो आराम से बढ़ बढ़ जाता है। ये बड़े प्रश्न चिन्ह है दोस्तों, ये बड़े प्रश्न चिन्ह है। अपनी पेंशन की बढ़ाने की बात आती है तो जय मर्त, जय जय मर्तबा ये जीतते हैं, तय मर्तबा इनका पेंशन बन जाता है। लेकिन सैन्य जो सोल्जर्स हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के, उनके पेंशन को बंद कर दिया जाता है। और जानते हैं दोस्तों क्या हवाला देती है सरकार कि हमारे बजट में बहुत सारा जो है पैसा चला जाता है, जो हम सैन्य, जो हमारा डिफेंस बजट है वो इतने करोड़ का है और केवल हमारा पेंशन और मंथ, मंथली सैलरी देने में निकल जाती है, तो भाई साहब आप भी तो लेते हो, अपने भी तो कुछ रिकंसिडर करो उस पर कि क्या आपका कुछ कम नहीं होना चाहिए, क्या आपके डीएनएस अलाउंस और ट्रांसफर अलाउंस कम नहीं होने चाहिए, क्या आपके खाने की व्यवस्था जो है वो कम नहीं की जा सकती है। आप पांच फाइव से फाइव पांच सितारा होटल के मजे लें और जो जवान है वो उनको ऐसे भी खाने का खाने के लाले पड़ जाएं, ये कैसा दोहरा चरित्र है, ये कैसा दोहरा चरित्र है। लेकिन दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो सैन्य अधिकारियों ने प्रेस ब्रीफिंग की, उस प्रेस ब्रीफिंग में क्या बातें हुई दोस्तों। जैसा कि आप दोस्तों जानते होंगे, जो उसमें यह कहा गया कि no roll back of the Agneepath scheme say to military officers. तो सबसे बड़ी बात, जैसा कि आप जानते होंगे दोस्तों, चार पांच दिन से लगातार बच्चों के द्वारा विरोध विरोध प्रदर्शन किया गया, लेकिन बच्चों की भी गलती है कि सीधा सीधी सरकार को 2000 करोड़ का नुकसान कर दिया गया। खैर बच्चे नहीं थे वो, मैं तो उस दिन भी अपने वीडियो में कहा था कि कुछ राजनीतिक गुंडे थे और कुछ राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ता थे जिन्होंने ये काम करने का कार्य किया है, वरना ये संभव नहीं था। खैर, और ये एडमिनिस्ट्रेशन फेल्योर भी मैं इसको मानता हूं दोस्तों, मैं एडमिनिस्ट्रेशन फेल्योर भी मानता हूं। जैसा कि कल जो संडे को जो ब्रीफिंग हुई थी उसमें यह स्पष्ट कर दिया सैन्य अधिकारियों ने, जो उसमें तीन तीनों सेनाओं के अधिकारी थे, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, उन्होंने यह स्पष्ट कर दिया कि हम जो अब भी रिक्रूटमेंट लेंगे तीनों सेनाओं के अंडर में, वो Agneepath Scheme के अंतर्गत अग्निवीर ही बनाने जा रहे हैं। और उन्होंने यह भी क्लियर कट कर दिया कि हम जो ये कदम उठाया है ये एक प्रगतिशील कदम है देश के देश को युवा बनाने के लिए। उन्होंने यह भी कहा मीडिया से ब्रीफिंग करते हुए कि लोग ये आप लोग को नहीं मालूम है कि हाई एटीट्यूड एरियाज में जो हमारे सोल्जर्स काम कर रहे हैं वो कितने मरते हैं, आप लोग को नहीं मालूम है। क्यों? क्योंकि वो आप लोग नहीं समझ पाएंगे कि क्या प्रॉब्लम्स है। उन्होंने यह भी कहा कि अब जो भी ज्वाइन करेगा आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, वो इसी के अंडर में करेगा और उन्हें एक अपना सर्टिफिकेट दे, उन्हें जो सर्टिफिकेट एक देना होगा और उन्हें ऐसे सर्टिफिकेट देना होगा, एक शपथ पत्र देना होगा कि हम किसी भी वेंडलिज्म में और किसी भी प्रोटेस्ट में हिस्सा नहीं लिया है। और उन्होंने यह भी कहा दोस्तों कि कोई भी जिसपे एफआईआर हुई है उम्मीदवार, कोई भी ऐसा बच्चा जिसमें एफआईआर हुई हो, या वो इंडिविजुअल हो या वो सभी लोगों के साथ मिलकर हुआ हो, उस व्यक्ति को तो हम लोग कभी अग्निवीर में नहीं लेंगे। और उन्होंने यह भी कहा कि there is no any space of this type of vandalism and this type of protest. Army में डिसिप्लिन जो है उसकी नींव है और उस नींव के खिलाफ अगर कोई जाकर के सोचे कि मैं आर्मी में आऊंगा तो ऐसे लोगों के लिए जगह नहीं है। उन्होंने यह भी कहा कि दोस्तों कि प्रत्येक उम्मीदवार को एक पुलिस वेरिफिकेशन कराना होगा और 100 परसेंट पुलिस वेरिफिकेशन कराना होगा। पुलिस पुलिस वेरिफिकेशन के बाद ही हम उनको रिक्रूट करेंगे। उन्होंने आने का आने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में हम अभी पैंतालीस हजार लोगों को अग्निवीर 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 स्कीम के अंतर्गत अग्निवीर बनाएंगे, और उसके बाद हम लोग पिछले आने वाले तीन, तीन चार सालों में, पांच सालों में हम डेढ़ लाख अग्निवीरों को तीनों सेनाओं में रिक्रूट करने जा रहे हैं। उन्होंने यह कहा कि ये जो अग्निवीर हैं, ड्यूटी के दौरान अगर इन्हें कुछ होती है तो इन्हें एक करोड़ रुपए की तक की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि हम एक ऐसे फौज को तैयार कर रहे हैं जिसमें जोश होगा, जिसमें होश होगा। इसके साथ साथ उन्होंने यह भी कहा कि जो हम लोग ये एवरेज एज है, जैसा कि मैंने अपने पहले वीडियो में बताया था, ये कहीं ना कहीं 32 इयर्स जो एज है उसे कम करने की बात कही, की गई है। दोस्तों 1979 में भी ये पहले व्यवस्था थी कि शॉर्ट सर्विस कमीशन हुआ करता था सात सालों का, लेकिन फिर उसके बाद रिकंस्ट्रक्ट करके उसके 15 इयर्स कर दिया गया और फिर उसे अब देखिए ये बातें आ गई। उन्होंने यह भी कहा कि ये जो हम करना चाहते हैं 32 इयर्स, ये कम करना चाहते हैं, एज कम करना चाहते हैं भारतीय मिलिट्री की, इंडियन मिलिट्री की, और इसमें जो as far as the recommendation of the Kargil committee report and Arun Singh report की हवाला देते हुए कहा कि जो उस रिपोर्ट में की गई बातें कही गई थी उसी को हम इंप्लीमेंटेशन करना चाहते हैं और फौज को जोश और होश के साथ रखना चाहते हैं। उन्होंने यह भी कहा कि चार साल के जॉब के रिटायरमेंट के बाद हर साल हमारे आर्मी, एयरफोर्स, नेवी से लगभग सत्रह हजार छह सौ लोग रिटायर कर जाते हैं, लेकिन वो हमसे ये कभी नहीं पूछने आते हैं कि आफ्टर द रिटायरमेंट हम क्या करेंगे। ये दोस्तों उन्होंने यह कहा कि अधिकारियों ने यह कहा कि इस तरह की बातें की कहीं जगह नहीं है फौज में कि आप ये नहीं आके पूछ सकते कि हम क्या करेंगे। हम डेली यहां से हर साल सत्रह हजार छह सौ लोगों जो है रिटायर होते हैं, लेकिन ये, ये कैसी बातें हैं। हम फौज में जो आता है वो सेवा करने की भाव से आता है, ऐसा अधिकारियों का कहना है। प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने ये भी बात कही थी कि जो भी आता है वो देश सेवा की बात आती है, देश सेवा के लिए पैसों का और कैरियर का कोई महत्व नहीं है। लेकिन मेरा इसमें थोड़ा दोस्तों अलग व्यू है। मैं ये मानता हूं कि ठीक है देश सेवा है मेरे अंदर, लेकिन हमारे माँ बाप जो हम गरीब घर से लड़के आ रहे हैं उनका क्या होगा अगर उन्हें पैसे की व्यवस्था नहीं होगी तो, क्योंकि पेट चलाना भी एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों। मैं ये नहीं कहता हूं कि सेना, मैं भी ये नहीं मानता हूं कि सेना पर पेट चलाने का काम है, सेना एक साधन है, पैसे का साधन है, नहीं, एक देश सेवा की बात है। लेकिन देश सेवा के साथ अपने माँ बाप को भी तो देखना जरूरी है, ये भी एक जिम्मेदारी होती है एक लड़के की। दोस्तों इसी बीच ये भी कहा दिया गया कि जो भी सियाचिन और ग्लेशियर्स में अग्निवीर ड्यूटी देंगे उन्हें वही वही अलाउंसेज और वही पेमेंट दी जाएंगी जो एक आज अस्थायी रूप से नियुक्त सिपाही है उसको जो दी जाती है वही दी जाएगी। There is no any discrimination, उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। दोस्तों इस बीच मैं आप सभी को बता दूं कि यह मामला जो है honourable supreme court of India भी चला गया है। जैसा कि आप जानते होंगे कि सुप्रीम कोर्ट में दो पिटिशंस पड़ी हुई हैं। एक अभी तो एक अभी एक मामला है जो लेकर के कि plea seeking SIT probe into the Agnipath protest violence mention before the honourable Supreme Court of India. अभी एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एक मामले पर सुन रही है जो इतने सारे ट्रेनों को जलाया गया है उसी की, उसी को लेकर के। और एक दो, दो पीआईएल और गई है, जो एक है मैम की है सुप्रीम कोर्ट में, जो उन्होंने कहा है कि रिकंसिडरेशन ऑफ द अग्निपथ, एक पिटिशन जो है जिसका नाम है Harsh Ajay Singh versus Union of India, ये भी एक मामला गया है, ये यूनियन ऑफ इंडिया, ये भी एक मामला गया है, ये, ये जो मामला है वो रिकंसिडरेशन Agneepath Scheme को लेकर के है। और एक मामला जो एम एल शर्मा के लिए है, वो, वो जो मामला है दोस्तों वो नोटिफिकेशन को क्वेश करने के लिए है जो सरकार ने निकाला हुआ है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के पास जो है दो पिटिशंस पड़ी हुई हैं। अब बात हम दोस्तों करते हैं कि क्या, क्या किया जा सकता है, कि Agneepath Scheme के अंदर में क्या क्या किया जा सकता है। तो सबसे पहले अगर दोस्तों मेरा मानना है कि उनमें, उसमें कम्युनिकेशन गैप है। जैसा कि सैन्य के पूर्व, पूर्व में सैन्य जो अधिकारी हैं वो ये कह रहे हैं कि इसके एज में जो है वो चार साल का जो है कि चार साल के बाद रिटायरमेंट जो बच्चे हो जाएंगे उनका क्या होगा, चार, चार साल सही है, एक वेल क्वालिफाइड सोल्जर चार साल में बन जाएगा। तो ऐसा वो बहुत सारे, जैसा कि आप न्यूज़ पढ़ेंगे टाइम्स ऑफ इंडिया, उसमें उन्होंने लिखा है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है कि एक वेल क्वालिफाइड सोल्जर जो चार साल में बन जाए। तो यहां एक सवाल है, पच्चीस परसेंट है ये है कि पच्चीस परसेंट लोगों को रखना है, तो उसके रखने का एग्जिट और एंट्री पॉइंट क्या होगा ये भी सरकार ने तय नहीं किया है। फिर ये हो रहा है कि जो ट्वेंटी, सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों को भेज दिया जाएगा उसको पंद्रह परसेंट सी ए पी एफ, जैसा कि मैंने उस दिन भी बताया था, ज-, जगह दी जाएगी। तो वो भी एक सबसे बड़ी बात है कि वहां भी रिजर्वेशन तीस परसेंट होना चाहिए, वहां भी रिजर्वेशन पंद्रह परसेंट है। यहां आनंद महिंद्रा साहब ने कहा है कि हम जो है कुछ व्यवस्था करेंगे अग्निवीरों के लिए, तो व्यवस्था करेंगे, लेकिन मॉडि-, मॉडिफिकेशन कुछ लॉ में भारतीय फौज और जो इंडियन गवर्नमेंट है वो कुछ कर नहीं रही है। और तीसरी एक सबसे बड़ी बात दोस्तों मैं आपको बताऊं, जो पेंशन को लेकर के और सर्विस पीरियड को बढ़ाने के लिए है, क्योंकि एक बच्चा जब चला जाएगा तो अपने दिन गिनते रहेगा कि मैं एक महीना बीत गया, दो महीने बीत गया, तीन महीने बीत गया, चार महीने बीत गया, ऐसे में चार साल निकल जाएगा। तो उसको बढ़ाना जरूरी है दोस्तों, वो मेरे हिसाब से सात साल या आठ साल होना चाहिए। और कोई हम लोग डिफेंस एक्सपर्ट नहीं है, वो पढ़ के हम लोग आपको बता रहे हैं कि क्या होना चाहिए, जो डिफेंस एक्सपर्ट बता रहे हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, जो मेडिकल अलाउंसेज है, जो आफ्टर द रिटायरमेंट जो मेडिकल अलाउंसेज होनी चाहिए वो भी नहीं दी जा रही है, कैंटीन फैसिलिटी है वो भी नहीं दी जा रही है। तो वो सारी चीजें देनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद ही देखिए ये व्यवस्थाएं नहीं देंगे आप तो कहीं ना कहीं जो आदमी जाएगा वो अपने को ठगा हुआ महसूस करेगा। और सिर्फ जैसा कि स्टेट पुलिस भी कह रही है कि जब वो अग्निवीर रिटायर आएंगे तो हम उनको दे देंगे। तो ये कहीं कहीं बातें हैं दोस्तों, इसका लिखित में कहीं कुछ है नहीं, लॉ में कुछ अमेंडमेंट है नहीं दोस्तों, ऐसा मैं मानता हूं, क्योंकि ऐसा कुछ दिखने को सरकार की तरफ से नहीं मिल रहा है। और जी दोस्तों आप जरूर इस कमेंट बॉक्स में राय दें कि क्या मैंने जो बातें कही नेताओं के संबंध में पूर्व में, क्या वो कहीं से जस्टिफाई है कि इनके पेंशन्स को रोकना। तो इसमें अपने कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें दोस्तों। देखते रहें मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt को, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।